कर्नाटक देश का पहला ऐसा राज्य बन चुका है जिसने सार्वजनिक नौकरियों में ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए आरक्षण लागू किया है। जी हाँ, राज्य सरकार ने karanataka high court के मुख्य न्यायाधीश अभय श्रीनिवास ओका और जस्टिस सूरज गोविंदराज की खंडपीठ को सूचित किया कि उसने ट्रांसजेंडरों के लिए एक फीसदी आरक्षण प्रदान करने के लिए कर्नाटक सिविल सेवा सामान्य भर्ती नियम उन्नीस सौ सतहत्तर में संशोधन किया है। तेरह मई को जारी एक अधिसूचना में इसके लिए नियम में नौ संशोधन करने का प्रस्ताव है। बता दें कि नियम नौ उपनियम वन डी में प्रस्तावित संशोधन राज्य सरकार द्वारा सामान्य अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति की प्रत्येक श्रेणी और अन्य पिछड़ा वर्ग की प्रत्येक श्रेणी में किसी भी सेवा या पद में भरी जाने वाली रिक्तियों का एक फीसदी ट्रांसजेंडर उम्मीदवारों को मुहैया कराने के लिए किया गया था। राज्य सरकार ने बुधवार को उच्च न्यायालय को सूचित किया कि जहां तक नियम नौ में संशोधन का संबंध है, उसे प्रारूप अधिसूचना पर कोई आपत्ति प्राप्त नहीं हुई है। इसके बाद छह जुलाई को संशोधन करते हुए नियमों में उप नियम वन डी शामिल किया गया। राज्य सरकार द्वारा भर्ती नियमों के संशोधन में पुलिस कांस्टेबल की भर्ती के लिए एक कानूनी चुनौती का परिणाम था। इसने पुरुषों और महिलाओं के समान ट्रांसजेंडर व्यक्तियों के लिए एक अलग श्रेणी को बाहर रखा है। राज्य सरकार ने दो हज़ार छह सौ बहत्तर पदों की भर्ती निकाली थी, जिसमें दो हज़ार चार सौ बीस रिक्तियां विशेष रिजर्व कांस्टेबल फोर्स के पद और दो सौ बावन बैट्समैन पदों के लिए शामिल हैं। अधिसूचना में पुरुषों और महिलाओं से संबंधित आयु, वजन और अन्य विशिष्टताओं का उल्लेख किया गया था। उसमें ट्रांसजेंडर की पूरी तरह से अवहेलना की गई थी। हालांकि मद्रास हाईकोर्ट ने कई फैसलों में निर्देश दिया है कि एम बी सी में भीतर ट्रांसजेंडर व्यक्तियों को शामिल करने के बजाय प्रत्येक श्रेणी में उनके लिए पोस्ट आधारित आरक्षण प्रदान किया जाए। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.